दोस्तों, मेरा नाम राशिद ज़हीर है और आप देख रहे हैं मेरा न्यूज़ चैनल जिसका नाम है news nine TV. Uttar Pradesh सरकार की तरफ से एक फ़रमान जारी हुआ कि जो लोग कुछ इस तरह की बात बोलते हैं, लिखते हैं, पत्रकार जो ऐसा लगता है कि शासन के खिलाफ हैं, डीएम वहाँ का वहाँ का एसएसपी ज़रा उनसे पूछगछ करे। हंगामा मचा हुआ है, पत्रकारों की आज़ादी पर हमला है, कुछ इस तरह से बोल रहे हैं, बहुत से लोग कुछ ना कुछ बात कर रहे हैं। लेकिन बात यह है कि इसमें भी कोई दो राय नहीं है कि बहुत सारे यूट्यूबर्स, बहुत सारे न्यूज़ एंकर कुछ इस तरह का बिना एविडेंस के कोई बात भी करते हैं। लेकिन एक बात यह पूछी जाए कि ये गोदी मीडिया के जितने बागड़ बिल्ले हैं, जिन्होंने देश को रवांडा बनाने की पूरी कोशिश कर ली है, अमन चोपड़ा का नाम का आदमी वो बाकायदा नफरतें घोलता है, अमीश देवगन बाकायदा नफरतें घोलता है, क्या इनको भी नोटिस मिले हैं कि आप लोग अगर नफरत फैलाने की, दो वर्गों के बीच में नफरत फैलाने का काम करेंगे, आपके प्रोग्राम्स ऐसा काम करेंगे तो आपको भी जेल भेजा भेज दिया जाएगा या पूछगछ होगी। अभी उसने एक प्रोग्राम बनाया अमन चोपड़ा नाम के व्यक्ति ने, फाइनल सॉल्यूशन। जर्मनी में जब हिटलर ने यहूदियों को मारने का प्लान किया था तो वहां फाइनल फाइनल सॉल्यूशन का नंबर आया था, साठ लाख यहूदी मार दिए थे उसने। उसने कहा परमानेंट इलाज। अब ये बताइए, नूह के अंदर अगर दंगा हुआ है, पथराव हुआ है, तो कानून अपना काम करेगा। वो काम सही हुआ गलत हुआ एक अलग चर्चा का विषय है, लेकिन तुम पहले से ही दरोगा बन जाते हो न्यूज़ स्टूडियो में बैठ करके। अब उनको कटाक्ष करने के लिए, काउंटर करने के लिए अगर कुछ यूट्यूबर्स जो सोशल मीडिया पे बैठ के बात कर रहे हैं, एविडेंस के साथ बात कर रहे हैं, तो उनके ऊपर भी गले में तलवार लटका दी जाएगी कि आप जो हैं क्या बोल रहे हैं, कहीं शासन के पर सरकार के खिलाफ तो नहीं बोल रहे हैं। आपको मैं एक चीज़ दिखाता हूं, ये प्रशांत भूषण बहुत बड़े वकील हैं, इन्होंने अमित मालवीय के बारे में एक बात लिखी है, ये भी बहुत झूठ फैलाता है, भारतीय जनता पार्टी का IT cell का मुखिया है। <clears throat> बहुत सारी बातें फेक साबित हो चुकी हैं इसके खिलाफ। He is Amit Malviya, BJP IT cell chairman, serial fake news peddler, बिल्कुल साफ लिखा है इन्होंने। इन्होंने कहा जून दो हज़ार तेईस में ही शेयर्ड, इसने शेयर्ड की misinformation about Rahul Gandhi with an animated video, एक वीडियो लगा दिया था राहुल गांधी का। Karnataka police registered FIR, he was proven wrong, sorry patch. तो दर्शकों, इसने ये इस तरह से किया राहुल गांधी पर, उसके बाद पूरी की पूरी इसने प्रशांत भूषण साहब ने किसी का ट्वीट जो है वो डाला है। पिछले हफ्ते उसने शेयर की information, misinformation about the Rajesh Pilot. वो बताया कि वह मिजोरम पर जो हवाई हमला हुआ था राजेश पायलट ने कर दिया था, उस टाइम वो पायलट थे, उसका जो है खंडन भी आ गया, सचिन पायलट और गहलोत ने भी बताया, ये भी झूठ बोला इन्होंने।
He was exposed by the Sachin Pilot, Ashok Gehlot, many media channels. उन्होंने एक्सपोज भी कर दिया। चौदह अगस्त को इसने फिर मिस इंफॉर्मेशन डाली, Rahul Gandhi used vegetable vendor Rameshwar ji for his politics. एक सब्जी वाला जो रो पड़ा था, जिसको पूरे देश ने देखा, राहुल गांधी ने तो नहीं उसको डाला था, एक बहुत सारे पत्रकारों ने बताया था, लेकिन जब उसने कहा मैं राहुल गांधी से मिलना चाहता हूँ, वो मिल लिए, खाली है इस समय, मिल लिए, प्रधानमंत्री बन जाएंगे तो नहीं मिल पाएंगे, संभव नहीं है। मतलब संभव इन द सेंस हो सकता है वो ना मिले बिजी शेड्यूल की वजह से, अभी खाली है तो मिल लिए, क्या दिक्कत है। लेकिन उसके बारे में लिखते हैं अमित मालवीय कि वो जो है पॉलिटिक्स कर रहे हैं। आगे उन्होंने कहा कि नेक्स्ट डे रामेश्वर ने ही उनको, जो सब्जी वाला था उसने एक्सपोज कर दिया कि Rahul Gandhi didn't use him, उन्होंने उसका इस्तेमाल नहीं किया। अमित मालवीय डिडंट, और उसने माफ़ी भी नहीं मांगी है किसी भी केस में, डिडंट फेल्ट, और कोई शर्मिंदगी महसूस नहीं की है। He will still continue to serve fake news and mislead people, और वो बराबर गलत और झूठी खबरें फैला रहा है। क्या इसके बारे में कोई नोटिस इश्यू होगा किसी सरकार के माध्यम से? प्रशांत भूषण ने तो यही लिखा है। अब मैं आपको दर्शकों को बताता हूं, आरएसएस का एक बहुत बड़ा ऑर्गेनाइजर और पांच जन ने, मेरी रिक्वेस्ट है आपसे, आप अगर आपके हाथ में मोबाइल है आप ट्विटर पर जाइए, वहां पांच जन ने खोलिए, तीन महीने की खबरें देखिए, तीन महीने की लगातार बराबर। उसके अंदर आपको सिर्फ ये मिलेगा, यामीन एक बच्ची के साथ मिला, मुरसलीन ने चोरी कर ली, ये सारा नाम ले लेकर वो सिर्फ और सिर्फ हम दो एक वर्ग के खिलाफ नफरत फैला रहा है। आरएसएस का बताया जाता है पांच जन ने ऑर्गेनाइजर। अब उसको क्या हुआ है, संघ की पत्रिका से ईसाई प्रिंसिपल पर ननों के उत्पीड़न के आरोप लगाने वाला लेख हटाने को कहा है। आरएसएस की एक साप्ताहिक पत्रिका है ऑर्गेनाइजर, ये अंग्रेजी की है शायद। जून में प्रकाशित एक लेख में दिल्ली के एक ईसाई स्कूल में के प्रिंसिपलों पर ननों विद्यार्थियों के शोषण समेत कई आरोप लगाए थे। इसे हटाने का आदेश देते हुए हाईकोर्ट ने कहा कि प्रथम दृष्टया लेख को किसी तथ्यात्मक सत्यापन के बगैर लापरवाही तरीके से प्रकाशित कर दिया गया। ईसाइयों के खिलाफ, मुस्लिमों के खिलाफ ये दोनों पत्रिकाएं जहर उगलती हैं। किसी ने भी नोटिस जारी नहीं किया है। पत्रकारों के खिलाफ नोटिस जारी हो गया है कि आप लोग ऐसा कर रहे हैं। मैंने आपको IT cell के इसके बारे में बता दिया है। बहरहाल दर्शकों, बात यह है कि पत्रकार अपना काम करते रहें जब तक भी आज़ादी है। आज़ादी इन the sense जब तक ये लोग कोई ऐसा कानून नहीं लेकर आते हैं, तथ्यों के साथ बात कर लें। जाहिर सी बात है कि इंटेंशन तो पत्रकार की पता चली जाती है। अब कल एक सुधीर चौधरी की इतनी बेइज्जती करी स्मृति ईरानी ने, जेल के बारे में बता दिया, बोल नहीं पाया चूंकि पैर बंधे हुए हैं। बोल जाता अगर और स्मृति ईरानी से पूछ लेता कि आप मुझे जेल की बात कर रहे हैं, आप भी बताइए आपके ऊपर आरोप है कि आपने अपनी सहेली के हस्बैंड से शादी कर ली, उसको तलाक दिलवा करके, क्या रह जाती, लेकिन उसकी नौकरी चली जाती। तो लगा हुआ है बेचारा वो भी, लेकिन वो उसको मिल भी गया जवाब, पूरे देश में वो जलील भी हो गया। जो जो तिहाड़ी के नाम से मशहूर है, रोज़ाना वो आकर के प्रधानमंत्री जी की, भारतीय जनता पार्टी के गुणगान करता है, उसको उसी के मंच पर जलील कर दिया स्मृति ईरानी ने। होना है जलील, अरे घर बैठ जाओ ना, अपनी इज्जतें बचा लो, लिख लो जो कुछ, पत्रिकाएं निकाल लो, अपने यूट्यूब चैनल बना लो, बैठ जाओ। लेकिन नहीं, बड़े बड़े पैकेजेस पर जाना है और देश के अंदर एजेंडे को चलाना है। बहरहाल दर्शकों, खबर क्या आपको कैसी लगी अपनी राय कमेंट्स बॉक्स में ज़रूर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, शेयर कीजिए। नेक्स्ट टाइम मैं किसी खबर के साथ आता हूँ। जय हिंद।